आज की वीडियो में मज़ा बहुत आने वाला है। <laughs> उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर कर देना। तो चलो फिर आज मैं आपसे बात करती हूँ honest youtuber tag. ये एक ऐसा बवाल है ना जो आजकल यूट्यूब पे छाया हुआ है। <laughs> कल एक्चुअली मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी और मेरे सामने एक वीडियो आई जिसमें लिखा हुआ था honest youtuber tag. मैंने कहा चलो वही खोल के देखते हैं। भैया उसमें तो ऐसी ऐसी बातें निकल कर आ रही है कि पूछो ही मत। पूरी वीडियो देखने के बाद आप मतलब उस बंदी के भक्त हो जाओगे। आप बोलोगे भाई यही सही बोल रही है, बाकी सारे यूट्यूबर तो बिके हुए हैं, ये बिक गई है गवर्नमेंट। <laughs> वही वाला सीन आपके सामने आ जाएगा। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक यूट्यूबर ने बनाया, ना ना ना। पहले जब टिकटॉक हुआ करता था ना, तब टिकटॉक पे एक वीडियो वायरल हुई थी कि टिकटॉक अगर तूने मेरी वीडियो नहीं चलाई तो मैं ऐसा कर दूंगा, मैं वैसा कर दूंगा, और गलती से वो वीडियो वायरल हो गई। ठीक है, अब क्योंकि ऐसे बोलने पे टिकटॉक की वीडियो वायरल हो गई तो बहुत सारे लोगों ने टिकटॉक को गालियाँ देना शुरू कर दिया और उनको लगता था कि उनकी वीडियो भी वायरल हो जाएगी, है ना। तो ऐसा ही आज की डेट में हो रहा है यूट्यूब पे honest youtuber tag के नाम से। देखो कई क्वेश्चंस इसमें लड़कियां ले रही हैं, जैसे overrated YouTuber, underrated YouTuber, Mamaearth, wow इनके कितने घटिया प्रोडक्ट्स हैं इनके, या प्रोडक्ट I hate, या ब्रांड I hate, इस तरीके की काफ़ी कुछ बातें हो रही हैं उसमें। मोस्टली जितनी videos मैंने देखी है ना, उन सब में इन टॉपिक्स पे बातें ज़रूर हुई हैं। तो मैं भी आज इनके बारे में बात करना चाहती हूँ, बट कुछ बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। सबसे पहले बात करती हूँ ओवर रेटेड यूट्यूबर। देखो कोई भी यूट्यूबर आपके हिसाब से ओवर रेटेड हो सकता है, हो सकता है वो मेरे हिसाब से ओवर रेटेड ना हो, बट मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहती हूँ कि क्या किसी का भी इस प्लेटफॉर्म में ये बोल के नाम लेना कि भाई वो बंदी तो अपनी किस्मत से वहाँ पहुँच गई। एक वीडियो लिटरली मैंने देखा है जिसमें एक यूट्यूबर का नाम लिया गया है जिसके आज की डेट में तीन चार मिलियन फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, और फलानी ने साफ साफ बोल दिया भैया वो तो ओवररेटेड है। और इससे क्या हुआ मैं आपको बताऊं, मतलब उसी की वीडियो देखते देखते जब मैं कमेंट्स में गई हूँ ना, तो कमेंट्स में लोग कमेंट कर रहे हैं कि हाँ भाई वो ओवररेटेड है और अभी हम उसको बहुत सारी गालियाँ देकर आए हैं और उसके चैनल को अनसब्सक्राइब कर कर आए हैं। मतलब आपने अपनी ऑडियंस को वहाँ भेज दिया गालियाँ देने के लिए, कितना अच्छा काम किया। और उंगली उठाना इतना आसान है ना कि ओवररेटेड तो वो है, बट घूम के वो उंगली अपनी तरफ आ जाती है जब अंडररेटेड की बात होती है। मतलब हर लड़की को ये लग रहा है कि आज की डेट में वो अंडररेटेड है। क्या बात है। <laughs> मतलब ये बात तो मुझे समझ ही नहीं आई कि इतना कैसे आप बोल सकते हो कि भाई फ़लानी लड़की जो है ना वो ओवररेटेड है, उसको तो भैया किस्मत का मिल रहा है, वो अब ऐसा काम ही नहीं करती। मतलब ऐसी ऐसी बातें बोल रहे हैं ना सीधे नाम लेके कि बहुत ही अजीब लगता है कि एक तीन मिलियन चार मिलियन पे जो फॉलोअर्स लेके बैठी हुई है लड़की, कितनी मेहनत करके वो वहाँ पहुँची होगी। बट नहीं, क्योंकि आपके वहाँ नहीं है और आप बिल्कुल honest youtuber बनना चाहते हो तो सीधे आप उंगली कर देते हो फलाने की तरफ और आपकी ऑडियंस जाके उनको भर के गालियाँ दे आती है। बहुत मज़ा आता है इस काम में, है ना।
और अंडररेटेड, अंडररेटेड में तो अपना ही नाम है भाई, मैं ही हूँ बेचारी, मैं ही हूँ वो बेचारी जो बिल्कुल यूट्यूब पे व्यूज़ ही नहीं आ रहे, जिसको कोई इनकम ही नहीं हो रही। मुझे समझ नहीं आता, अगर आपको ब्रांड कोलैबोरेशंस मिल रहे हैं, अगर आपकी यूट्यूब से इनकम हो रही है, अगर आपको व्यूज़ मिल रहे हैं, तो आप अंडररेटेड कैसे हो, कैसे हो अंडररेटेड? <laughs> तो ये बात मुझे हज़म नहीं हुई। मतलब लय बन जाती है ना, एक लहर बन जाती है, तो हर बंदा उसी में बहने की कोशिश करता है। ओवररेटेड, अंडररेटेड, जो बहुत बड़ा क्वेश्चन आ रहा था ना कि Mamaearth controvesy, भाई मुझे समझ नहीं आता क्या घोटाला कर दिया ममा अर्थ वालों ने या वाओ वालों ने, जो इतना हो गया ममा अर्थ वाओ कंट्रोवर्सी। देखो मैं दोनों के साथ काम करती हूँ, मुझे आज तक दोनों में से किसी ने भी फोर्स नहीं किया कि तुम्हें हम ये प्रोडक्ट दे रहे हैं इसी का रिव्यू करना पड़ेगा। नहीं, मुझे बोला जाता है कि भाई चूज़ कर लो, आपको जो चाहिए आप उसका रिव्यू कर सकते हो। और हमारे पास प्रोडक्ट 20-25 दिन पहले आ जाता है, 20-25 दिन हम उसे ट्राई करते हैं, फिर हम आपके साथ शेयर करते हैं। अगर आपको समझ नहीं आता है तो आप मना भी कर सकते हो ब्रांड को, ऐसा कोई ब्रांड हमारे सर पे गोली नहीं रखता है, कैसे नहीं करोगे तुम, कैसे नहीं करोगे, <laughs> ऐसा कोई नहीं बोलता है। मतलब मैं आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ, मतलब कई लोग बोलते हैं ना कि भाई बहुत सारे प्रोडक्ट्स का रिव्यू करते हैं या फिर कितने वो करते हो। देखो ये देखो, ये मेरी अलमारी है, ये आप देख सकते हो, ये आप देख सकते हो। ऐसा नहीं होता है कि हम हर प्रोडक्ट का रिव्यू आपके साथ शेयर करते हैं। ये आप देख सकते हो या ये आप देख सकते हो। मैं आपसे ये बोलना चाहती हूँ कि जितने प्रोडक्ट्स हमारे पास होते हैं ना, अगर हम इन सब के रिव्यू करने लग गए ना तो मतलब अगले एक साल की videos मुझे बनानी पड़ जाएंगी अभी से। तो इतने रिव्यूज़ हम नहीं करते हैं ब्रांड्स के। कई ब्रांड्स ऐसे होते हैं जिनके प्रोडक्ट हमें पसंद नहीं आए या कोई इंडिविजुअल प्रोडक्ट हमें पसंद नहीं आया तो हम ब्रांड को मना कर देते हैं कि भाई नहीं, इसका रिव्यू मेरे चैनल पर नहीं जाएगा, पर वो मेरे यहाँ पे रखा हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि कोई भी ब्रांड आपके दिमाग पर गोली रख देता है, बिल्कुल करके करोगे कि नहीं करोगे, <laughs> ऐसा कोई ब्रांड नहीं करता है। तो मामा अर्थ और वाओ की कंट्रोवर्सी तो तब से स्टार्ट हुई है जब से कुछ यूट्यूबर्स ने ये तरीका सीख लिया है कि भाई जिस ब्रांड की तारीफ़ हो रही है ना उस ब्रांड की जम के बुराई करना शुरू कर दो। मतलब एक यूट्यूबर का तो मैंने ऐसा वीडियो भी देखा था जो इन ब्रांड्स को बोल रही थी टट्टी ब्रांड्स है ये तो, टट्टी ब्रांड्स। मतलब कैसे कोई इस तरीके के वर्ड्स यूज़ कर सकता है, मुझे समझ में नहीं आता है। देखो मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। मेरे बालों में कोकोनट ऑयल सूट नहीं करता है ना, पर हो सकता है आपके बालों में बहुत अच्छा सूट करता हो, हो सकता है किसी दूसरे के बाल में बहुत अच्छा सूट करता हो, बट इसके लिए मैं ये बोल दूँ कि कोकोनट ऑयल तो बिल्कुल बेकार होता है, टट्टी होता है, बेकार होता है, किसी को नहीं लगाना चाहिए। तो इसमें मूर्ख कौन है? इसमें मूर्ख कोकोनट ऑयल है?
इसमें मूर्ख मैं हूँ। तो कभी भी ऐसा नहीं होता है कि हर प्रोडक्ट हर बंदे को सूट कर जाए और हर प्रोडक्ट हमें भी सूट नहीं करता, इसीलिए हमारी अलमारियाँ भरी रहती है। तो कभी भी ये मत सोचिए कि हमारे को भी हर प्रोडक्ट सूट कर जाता है इसलिए हम आपके साथ शेयर कर देते हैं। हमारे को भी हर प्रोडक्ट सूट नहीं करता, इसीलिए वो प्रोडक्ट अलमारी में ही रखा रहता है, आपके सामने कभी नहीं आता है। लड़ाई झगड़ा ना ब्रांड्स तक था तब तक समझ में आता है, आजकल तो कोमल पांडे को भी बीच में खींच के ले आए ये लोग। <laughs> मतलब कोमल पांडे का जो ड्रेसिंग सेंस है ना आजकल वो वेरेबल नहीं है। कोमल पांडे को तो आप जानते होंगे, Instagram पे बहुत बड़ी इन्फ्लुएंसर हैं वो, जो बिल्कुल ड्रेसअप होना आपको सिखाएगी, मतलब देखने में तो मज़ा आता है। देखो अगर कोई आपको ये बोल रहा है कि ब्लाउज़ की जगह पे अपने हस्बैंड की शर्ट पहन लो फिर साड़ी पहन लो, क्या आप करके जाओगे? नहीं करके जाओगे। ये कॉमन सेंस है, इसमें कोई आपको कोमल पांडे क्या करेगी? <laughs> अगर वो पहन रही है तो आप नहीं पहनोगे, इस बात की तो मैं गारंटी देती हूँ। पर क्या इसमें कोमल पांडे की गलती है? यूट्यूब पे भी आपको कितने मेकअप आर्टिस्ट ऐसे मिल जाएंगे जो बिल्कुल ख़तरनाक वाला आई मेकअप करके दिखाते हैं आपको। क्या आप वो आई मेकअप करके अपने घर से बाहर चले जाओगे? चले जाओगे? अपनी माँ के सामने भी जाओगे ना, वो भी बोलेगी किसका घूसा खा कर आएगा। <laughs> तो कुछ चीज़ें होती हैं जो कैमरे पे ही अच्छी लगती है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो देखने में ही अच्छी लगती है। अगर ऐसा ही होता ना तो हम जो ये इतने फाइव मिनट क्राफ्ट हैक्स वगैरह देखते हैं ना, क्या हम इन्हें अपनी लाइफ में अपनाते हैं? नहीं अपनाते। पर videos में मिलियन व्यूज़ कैसे आ जाते हैं? क्योंकि हमें देखना पसंद है। तो इसमें कोमल पांडे की गलती नहीं है, ये थोड़ा सा अपना दिमाग लगाओ और प्लीज़ किसी के भी पीछे मत पड़ जाओ कि Komal Pandey, Mamaearth, wow, Good Vibes. Good Vibes के तो आजकल इतना बोल रहे हैं लोग कि गुड वाइब्स के प्रोडक्ट्स अच्छे नहीं होते, गुड वाइब्स के प्रोडक्ट्स अच्छे नहीं होते। देखो हर ब्रांड के कुछ प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे होते हैं, कुछ प्रोडक्ट्स अच्छे नहीं होते, बट इसका मतलब ये नहीं है कि ब्रांड दो ही प्रोडक्ट बेचेगा। अब ब्रांड वाले पागल थोड़ी ना है <laughs> कि कई लोग तो, कई यूट्यूबर्स तो पूरा ना इंग्रेडिएंट्स में घुस जाती हैं। और भाई एक बात बताओ, तुमसे ज़्यादा जानकारी होगी ब्रांड को जो अपना इतना लाखों करोड़ों रुपए लगा रहा है ना उस प्रोडक्ट पे, सीधे आती हैं भैया इसमें ट्वेंटी परसेंट है, इसमें टेन परसेंट होना चाहिए था। मतलब तुम्हारी नॉलेज ने उस ब्रांड के लाखों रुपए की मट्टी पलीत कर डाली। वो पागल है। <laughs> मुझे समझ नहीं आता कि साला इतना ज्ञान हो गया लोगों में कि ट्वेंटी परसेंट का टेन परसेंट होना चाहिए था, फिर ये प्रोडक्ट अच्छा होता, अभी तो ये बिल्कुल बेकार है। बस कर दिया कल्याण। <laughs> मतलब ब्रांड के तो लाखों रुपए डुबवा दिए इन्होंने, सिर्फ ट्वेंटी परसेंट टेन परसेंट ये वो गूगल से थोड़ा सा ज्ञान ले लेती हैं और फिर अपने आप को इतना बड़ा ज्ञानी समझने लग जाती है कि किसी भी ब्रांड पे, किसी भी ब्रांड के इंग्रेडिएंट्स लिस्ट खोल के ये टू परसेंट है, ये थ्री होना चाहिए था, ये ट्वेंटी है, ये टेन होना चाहिए था, ये इतना होना चाहिए तो उतना होना। क्या है ये? आपको क्या लगता है ब्रांड पागल है या ब्रांड कोई घर में बना रहा है कि भैया एक चम्मच तेल डालो, एक चम्मच पानी डालो, मिक्स कर लो?
ब्रांड बहुत ही लॉजिकली काम करते हैं, तो उनके इंग्रेडिएंट्स पे एटलीस्ट क्वेश्चन तो मत उठाओ। जो सब जवाब दे रही थी ब्रांड I hate, मतलब एक ऐसा ब्रांड का नाम लो जिसे आप बिल्कुल नफरत करते हो। मतलब मुझे समझ नहीं आता कि कोई एक ब्रांड कैसे आप किसी एक ब्रांड से नफरत कर सकते हो, जबकि ब्रांड में कम से कम पचास साठ प्रोडक्ट्स होते हैं। इतना किसी के पास टाइम नहीं है कि वो उसके साठ के साठ प्रोडक्ट्स को यूज़ करे। देखिए, हेट अगर आप कर सकते हो ना, उसके किसी जिसने आपसे बात करी होगी या जो उनका मैनेजर होगा जिनसे आपने बात करी होगी, उनके साथ आपकी ढंग से बात नहीं हुई, तब आप बोल सकते हो कि भाई उस ब्रांड के साथ मेरा अच्छा रिलेशन नहीं रहा क्योंकि उसके जिस बंदे ने फ़ोन किया था ना वो बड़ी रूडली बात कर रहा था। तो इससे ब्रांड I hate का क्या मतलब हो गया? <laughs> अगर तुम बोल रहे हो कि भाई फलाने ब्रांड से मैं नफरत करती हूँ क्योंकि जब उसके यहाँ से मेरे पास कॉल आया था ना तो उस बंदे ने मेरे से बड़ी गलत तरीके से बात करी, तो उससे ब्रांड का क्या लेना देना? <laughs> तुम्हें तो नफरत उस लड़के से होनी चाहिए, उस लड़की से होनी चाहिए। तो ब्रांड I hate, ये तो क्वेश्चन ही गलत है भाई। <laughs> हंसी मजाक बहुत हो गया, बट एक चीज़ मैं आपसे बोलना चाहती हूँ कि कभी भी अपने चैनल पे आप तारीफ़ नहीं कर सकते हो दूसरे की, तो किसी की इस तरीके से बुराई करना कि भाई वो ओवर रेटेड है, वो अच्छा काम नहीं कर रही है अब, वो पहले अच्छा काम करती थी अब अच्छा काम नहीं कर रही है, तो भाई ये आपको कैसे पता है कि आप अब अच्छा काम कर रहे हो, पहले अच्छा काम नहीं करते थे, या पहले अच्छा काम करते थे अब आप बेकार काम कर रहे हो। दूसरों को, जनता को अपना ओपिनियन बनाने दो अपने बारे में भी और उस यूट्यूबर के बारे में भी। प्लीज़ मैं तो रिक्वेस्ट ही कर सकती हूँ कि कोई किसी का नाम मत लो। मुझे लगता है कि इस तरीके से हिंट भी मत दो कि पहले वो सिंगल थी अब वो डबल हो गई <laughs> तो समझ में सबको आता है भाई। <laughs> तो आप ये सोच रहे हो नहीं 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 मैंने तो किसी का नाम नहीं लिया, तो इस तरीके से आप अपने आप को सोच सकते हो कि भाई मैंने किसी का नाम नहीं लिया, बट कमेंट सेक्शन में पहले ही कमेंट में पता चल जाता है लोगों को कि हाँ भाई ये तो उसके बारे में बात कर रही है। तो प्लीज़ इस तरीके के काम मत करो। और ये honest youtuber tag वीडियो देखने के एंड में, बिल्कुल एंड तक अगर आप किसी की वीडियो देख लोगे ना, आपको लगेगा भाई यूट्यूब पे बस यही बंदी सही है, बाकी सब बेकार है, सब बिके हुए हैं। <laughs> मतलब ऐसा वो माहौल बना दिया जाता है कि तुम स्पॉन्सर्ड वीडियो कर रहे हो, जो बंदी honest youtuber tag वीडियो बना रही है वो स्पॉन्सर वीडियो कर रही है तो बिल्कुल ठीक है, पर दूसरे कर रहे हैं तो वो तो बिक चुके हैं, वो तो भैया बिल्कुल गलत काम कर रहे हैं। हम बार्टर में काम नहीं करते क्योंकि हमारा बिजली का बिल आता है, हम कैमरा वैमरा खरीद के बैठे हैं भाई, पर दूसरा पैसे ले रहा है तो वो गलत काम कर रहा है भाई, वो भी तो उतना ही खर्चा करके बैठा हुआ है ना। तो क्या लॉजिक है इन सब बातों का? देखिए मुझे लगता है कि ये सब जो तरीके हैं ना ये बिल्कुल गलत है, तो प्लीज़ इस तरीके की वीडियोस ना बनाइए। इसीलिए मैंने थोड़ा ही फन वे में समझाने की कोशिश करी है जनता को कि हो सकता है उनके दिमाग में ये बात आए। देखो एक एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहती हूँ, गार्नियर का अभी कुछ दिन पहले फेस सीरम की वीडियो हुई थी, बहुत सारे लोगों ने बनाई, बहुत सारे लोगों ने, मैंने नहीं बनाई है ना। लॉरियल के वो फेशियल एसेंस जो होता ना, इतनी बड़ी सी बोतल है कांच की, है ना, उसकी वीडियो हुई थी, मैंने नहीं बनाई। अब मैंने क्यों नहीं बनाई मैं आपको बताती हूँ। देखो अब कई जो है ना, जो अपने आप को ऑनेस्ट दिखाना चाहती हैं, वो ये बोलेंगी मैंने नहीं बनाई क्योंकि इतने सारे लोग बना रहे थे और मैं ऐसे काम नहीं करना चाहती। बट सीधा सीधा रीज़न जो मैं आपको देना चाहती हूँ कि मेरे पास वो collaboration नहीं आया, इसलिए मैंने नहीं किया। क्योंकि भाई देखो, हर बंदा ना, हर बंदा अगर काम कर रहा है तो वो कमाने के लिए ही कर रहा है। और आज तक मुझे तीन साल होने वाले हैं यूट्यूब पे, मुझे आज तक कोई भी ऐसा ब्रांड नहीं मिला जिसने मेरे सर पे बंदूक रख के बोला हो कि हमारे प्रोडक्ट की तुमने तारीफ़ ही करनी है। कोई ब्रांड ऐसा नहीं बोलता है। आपको पसंद आता है तो आप वीडियो बनाओ, आपको पसंद आता है तो आप तारीफ़ करो। आप तारीफ़ भी कर सकते हो, आप उसकी बुराई भी कर सकते हो। कोई भी ब्रांड आपको ये नहीं बोलता है कि अगर तुमने बुराई करना है तुम्हारा गला दबा दूंगा मैं, कोई नहीं बोलता है ऐसे। बट हाँ, वो यूट्यूबर्स क्या करती है, उन्होंने वो collaboration नहीं किया तो वो अपनी जेब से वो बोतल खरीदेंगी गार्नियर की और बोलेंगी बिल्कुल कूड़ा है ये, सारे यूट्यूबर बिक गई हैं, ये तो कूड़ा है, ये ये तो बिल्कुल नहीं काम करता। मतलब इस तरीके की हरकतें करती है क्योंकि उन्हें वो collaboration नहीं मिला। ये होता है लॉजिक <laughs> कि तुम ये दिखाओ कि नहीं मैं ऐसे काम नहीं करना चाहती क्योंकि इतने सारे यूट्यूबर कर रहे हैं, अगर तुम्हें ऑफर मिलता तो तुम भी करते। इस बात का दूसरे यूट्यूबर को सबको समझ में आता है। तो इस तरीके की वीडियोस ना बनाओ, हेट ना फैलाओ, किसी भी ब्रांड को घटिया वर्ड्स मत यूज़ करो क्योंकि वो आपके साथ काम नहीं करते, इसलिए शायद यही रीज़न होगा। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्प हुई है ना, थोड़ा सा भी समझ आया वीडियो, तो आप वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाओगे। Thank you, thanks for watching.